So hello everyone, good morning दोस्तों, आप सभी का Nursing Education के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग भर्तियों के बारे में। आपको पता है काफ़ी समय हो चुका है इस भर्ती में, हालांकि एग्ज़ाम भी नहीं करवाए, इनको डायरेक्ट परसेंटेज बेस पे वैकेंसीज निकालनी थी, निकाली, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया। अब बात आती है आपकी Joining की और उससे पहले प्रोविजनल की, ये दोनों काम अभी तक बाकी है। तो अब आचार संहिता लगने से पैंतालीस हज़ार के आसपास भर्तियां जो है वो अगले साल तक अटक जाएगी। मतलब कि इन पैंतालीस हज़ार में से बीस हज़ार भर्तियां हमारे चिकित्सा विभाग की है। अब Joining पर तलवार लटकती नज़र आ रही है, उम्मीदों पर पानी फेरेगा। ये सच्चाई कितनी है मैं आज की इस वीडियो में आपको डिटेल बताने वाला हूँ। वीडियो लास्ट तक बने रहें। आप लोगों को जो रियलिटी है वो मैं आपके सामने फेस कर रहा हूँ, ना कि मुझे कोई गलत बताने से कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो जो रियलिटी है वो बताऊंगा। कल के जो वीडियो में मैंने पहले भी साफ-साफ बता दिया था कि इस भर्ती की क्या स्थिति होने वाली। फिर भी कई लोग ऐसे कमेंट्स कर रहे थे, हद होती है यार, जब रियलिटी बताते हैं आपको मतलब अजीब सा लगता है। हम नहीं चाहते हैं, हम नहीं चाहते हैं कि भर्ती क्लियर ये जो आ, आ, नहीं हो, हम चाहते हैं कि भर्ती क्लियर हो, ताकि उन बेरोज़गार जो युवा बैठे हैं या फिर संविदा पर बैठे हैं उनको भी बेनिफिट मिले, उनके परिवार में खुशियाँ आएँ दीपावली से पहले, ठीक है। पर ये अब काम है सरकार का और विभाग का, अब दोनों की जो लेट लफीती है कहीं ना कहीं जो युवाओं पर भारी नज़र आती दिख रही है। अब दोस्तों जो प्रोविजनल लिस्ट जारी हुई है, Nursing Officer, ANM, pharma और एलटी, इनकी प्रोविजनल बाकी है और बाकी जो प्रोविजनल लिस्ट है चार कैडर की जारी हो चुकी है। अब यदि इनको Joining देनी होती तो वो चार कैडर में से सबसे पहले कभी की निकली, उन लोगों को अभी तक ना क्या किया, सात सात दिन दे दिए भाई प्रोविजनल होने के बाद में भी आपत्तियों की। अब सात दिन की कहाँ ज़रूरत थी, दस एक सौ बीस तीस कैंडिडेट थे उनमें, फिर भी पता नहीं क्या चाहती है ये विभाग और ये सरकार। बेरोज़गार युवाओं के लिए एक बड़ी आ, हम कह सकते हैं एक उम्मीदों पर पानी फिर रहा है। अब अटकेगी सभी भर्तियां। क्या न्यूज़ है आज की वो मैं आपको क्लियर बता देता हूं, फिर आपको पूरी डिटेल्स देने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे YouTube channel Nursing Education को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपना प्यार और सपोर्ट हमें ज़रूर दें। हम आपके लिए लगातार हर एक इन्फॉर्मेशन, चाहे कैसी भी इन्फॉर्मेशन हो, आप तक शेयर ज़रूर करते हैं।
और उम्मीद करते हैं आपने Nursing Education का जो Telegram Channel है वो भी ज्वाइन कर रखा होगा। तो यदि वो कर रखा है तो अच्छी बात है, नहीं किया तो दोस्तों कैसे करना है, टेलीग्राम पर जाकर सर्च करोगे Nursing Education तो वहाँ मिल जाएगा, नहीं तो आप डायरेक्ट लिंक मैं दे रहा हूँ, लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर ले। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के दैनिक भास्कर की न्यूज़ है, जयपुर बुधवार 4 अक्टूबर 2023 को। तेरह भर्तियों के बीस हज़ार पदों की परीक्षा अगले साल। सर्वाधिक चिकित्सा विभाग के आचार संहिता लगते ही अगले साल तक अटक जाएगी पैंतालीस हजार भर्तियां। अब सबसे बड़ी बात करें, विनोद जयपुर में मित्तल ने उन्होंने न्यूज़ डाली है, आचार संहिता से पहले भर्तियों के पूरा होने का इंतजार कर रहे युवाओं की उम्मीदें टूटनी तय लग रही हैं। अगले दस दिन में विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने की संभावना है। ऐसे में पैंसठ हजार पदों पर हो रही सत्ताईस भर्तियां प्रस्तावित होगी। ये भर्तियां फिर अगले साल ही पूरी हो पाएगी। आचार संहिता के चलते चौदह भर्तियों के पैंतालीस हजार पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया अटक जाएगी। इसके अलावा तेरह भर्तियों के करीब बीस हजार पदों पर भर्ती परीक्षा अगले साल होगी। जिन पदों पर नियुक्ति अटेगी अटकेगी उनमें सर्वाधिक पद चिकित्सा विभाग भर्तियों के। मैंने पहले भी बताया आपकी भर्तियों के पद है ज़्यादा। शिक्षा विभाग की तीन बड़ी भर्तियों के तिरसठ हजार से अधिक पदों में से करीब दस हजार पदों पर नियुक्ति अटक सकती है। मतलब शिक्षक शिक्षा विभाग के तिरपन हजार पदों पर नियुक्तियां हो चुकी है या हो जाएगी। और उधर बेरोजगार आचार संहिता से पहले अधिक से अधिक भर्तियां में नियुक्तियों की मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन एजेंसियों की धीमी गति के चलते भर्तियां अटकनी तय होगी। अब कौन सी बड़ी तीन एजेंसियों की लापरवाही की वजह से बढ़ाई मुश्किलें, तो वो सबसे पहले है आरपीएससी। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती का पेपर आउट, फिर भी फिर से परीक्षा करवाई, इसके चलते वरिष्ठ अध्यापक भर्ती के साथ अन्य भर्तियों की प्रक्रिया भी धीमी हो गई। नेक्स्ट, कर्मचारी चयन बोर्ड, तत्काल अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा ने बीच में पद छोड़ा, नए अध्यक्ष की नियुक्ति में देरी, सितंबर अक्टूबर की परीक्षाएं अगले साल तक खिसकी। ये आपको सामने दिख रही है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो हमारा एजेंसी है सिफू, अब इन्होंने क्या किया, राजस्थान स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान सिफू आठ भर्तियां करा रहा है, कोई परीक्षा नहीं, फिर भी देरी हुई है। इनमें से पांच भर्तियां तो पिछले साल की है। क्लियर। इन पंद्रह हजार सात सौ सोलह भर्तियों की परीक्षा अगले साल शेड्यूल जारी। अब किन किन की अगले साल भर्तियां हो गई, तो वो है संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता पद दो हज़ार अट्ठावन है, संविदा नर्स भर्ती पंद्रह सौ अट्ठासी पद है, तीन फरवरी के दोनों का एग्जाम होगा। कनिष्ठ लेखाकार भर्ती है इक्यावन सौ नब्बे पद है, ग्यारह फरवरी को होगा। तहसील राजस्व लेखाकार एक सौ अंठानवे, संगणक भर्ती पाँच सौ तिरपन, सॉरी इतिहासी पद तीन मार्च को एग्जाम होगा। सूचना सहायक भर्ती सत्ताईस सौ तीस पद इक्कीस जनवरी को एग्जाम होगा।
आरएस भर्ती 2023 905 अगल मुख्य अगले साल। लाइब्रेरियन पीटीआई सहायक आचार्य अभी तक तय नहीं। रिवाइज शेड्यूल जारी किया है। बोर्ड के पास भर्ती बड़ी भर्तियों में अध्यापक भर्ती थी, जिनमें अड़तालीस हज़ार पद थे। लेवल वन और लेवल टू के परिणाम जारी किए, रिवाइज शेड्यूल भी जारी कर दिए। आलोक राज अध्यक्ष राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। कई माह पहले निकली भर्तियों में नियुक्तियां नहीं मिलना लापरवाही है, प्रयास कर रहे कि जल्दी से जल्दी नियुक्ति दिलवा सके। उपेन्द्र यादव अध्यक्ष राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ। तो दोस्तों ये न्यूज़ आप पढ़ सक पढ़कर आपको भी समझ में आ गया होगा कि अब सरकार क्या चाहती है, विभाग क्या चाहता है। अब कुछ ना कुछ दोनों की मिली भगती हो सकती है या फिर एजेंसियों की गलती हो सकती है कि समय पर अपना काम पूरा नहीं करना, जिससे बेरोज़गार युवाओं के लिए एक बड़ी आ, मुश्किल हो सकती है, बड़ी कह सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आपको यदि Joining नहीं मिलेगी तो अब को हो सकता है एक साल के लिए भर्ती आगे खिसक जाए, डेढ़ साल के लिए खिसक जाए, हो सकता है। तो ऐसे में अपने आप को एक बड़ी आ, कह सकते हैं, एक बैड न्यूज़ भी मान सकते हैं कि यदि भर्ती आगे खिसकती है और Joining नहीं मिलती है तो आपके लिए इससे बड़ी खबर क्या हो सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों आज की इस वीडियो में जो सच्चाई थी मैंने बताने की कोशिश की। फिर भी आपको लगता है कि Joining मिलेगी तो मैं चाहता हूँ कि मिलनी चाहिए। दस दिन है आचार संहिता को लगने में आसपास, तो मिलनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसीलिए तो वेट कर रहे हैं सब लोग, Joining मिलनी चाहिए। और यदि नहीं मिलती है तो मैंने जो ये न्यूज़ बताई है वो अगले साल तक भर्तियाँ अटक सकती है। क्लियर। और कोई डाउट है आपके तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही किसी इम्पोर्टेंट एंड न्यूज़ वैकेंसी के वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you so much.